नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel TS tailor point. आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं 30 इंच चेस्ट वाले कटोरी का blauj कटिंग। आज का हमारा मेजरमेंट है लंबाई 12 इंच, चेस्ट 30 इंच, कमर 26 इंच, शोल्डर साढ़े नौ इंच, सामने गला छः इंच, पीछे गला साढ़े तीन इंच, कटोरी है साढ़े पाँच इंच। इस मेजरमेंट के हिसाब से आज हम कटोरी ब्लाउज की कटिंग करेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दे ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का कटोरी ब्लाउज का कटिंग। हमारा लंबाई है 12 इंच, तो 12 इंच में डेढ़ इंच ऐड करेंगे तो कितना होगा, साढ़े तेरह इंच। तो साढ़े तेरह इंच पे हम लोग यहाँ पर दो निशान लगा लेते हैं, यहाँ पर भी एक निशान लगा लेंगे और दोनों निशान को यहाँ पर मिला लेते हैं। अब आ जाते हैं हम लोग शोल्डर पे। हमारा शोल्डर है साढ़े नौ इंच, तो साढ़े नौ का हाफ होता है पौने पाँच। यहाँ पर भी पौने पाँच पे निशान लगा लेंगे और दोनों निशान को मिला लेंगे। अब यहाँ आ जाते हैं हम लोग आर्म होल पे। आर्म होल को हम लोग यहाँ पर साढ़े चार इंच ही रखेंगे। अब हम लोग इसको निशान को आगे बढ़ा लेंगे। अब हमारा चेस्ट है तीस इंच, तो तीस को फोर से डिवाइड करेंगे तो साढ़े सात इंच आएगा। हम लोग साढ़े सात इंच पे यहाँ पर निशान लगा लेंगे और सवा इंच एक्स्ट्रा मार्जिन। यहाँ पर भी ऐसे करते हैं, साढ़े सात और सवा इंच। हमारा यहाँ पर है कमर है छब्बीस इंच, छब्बीस को फोर से डिवाइड करेंगे तो साढ़े छः आएगा। अब यहाँ पर हम लोग दोनों निशान को मिला लेंगे। यानी जितना चेस्ट लिए हैं उतना यहाँ भी रखना है। उसको बाद में बनाते समय, ब्लाउज बनाते समय, स्टिचिंग करते समय हम लोग जो बचेगा यहाँ पर उसको छांट लेते हैं। अब आ जाते हैं गले की तरफ। गला हमारा रखेंगे यहाँ पर हम लोग शोल्डर रखे हैं पौने पाँच, तो हम लोग गले को रखेंगे दो इंच और यहाँ पर पाव इंच गले की तरफ डाउन करते हैं, क्योंकि हमारा डीप गला है इसलिए हम लोग पाव इंच डाउन करते हैं। यहाँ हमारा गले की गहराई है छः इंच, तो हम लोग इंची टेप को यहाँ से ऐसे रखेंगे, जहाँ पर छः इंच आएगा वहाँ पर ऐसे निशान लगा लेंगे और इसको आगे बढ़ा लेंगे। हम लोग गले को मापे हैं दो इंच, तो आप लोग यदि इसको डीप रखना चाहते हो तो आप सवा दो भी कर सकते हो या ढाई भी कर सकते हो या दो का दो ही रख सकते हो। मैं यहाँ पर डीप बनाता हूँ इसलिए मैं पाव इंच बढ़ा रहा हूँ, मतलब सवा दो। दोनों निशान को मिला लेंगे।
और यहाँ पर सवा इंच ऊपर की तरफ डाउन करेंगे, निशान लगा लेंगे कटोरी ज्वाइंट के लिए। और इसको राउंड शेप दे देंगे क्योंकि गोल गला है। हमारा बेल्ट पट्टी के लिए निशान लगाएंगे पौने ग्यारह पे, हमारा रेडी होकर दस इंच आना चाहिए। अब पौन इंच इसमें एक्स्ट्रा क्यों ले रहा हूँ मैं, क्योंकि यहाँ पर इधर हमारा तीन सूत लगेगा और इधर हमारा तीन सूत दबेगा, तो हमारा रेडी होकर दस इंच आ जाएगा। तो यहाँ पर पौने ग्यारह पे निशान लगा लेंगे, इसको सीधी करके मिला लेंगे। अब आ जाते हैं कटोरी। कटोरी हमारा है साढ़े पाँच इंच, तो यहाँ पर हम लोग साढ़े पाँच इंच पे निशान लगा लेंगे, यहाँ पर भी साढ़े पाँच इंच पे। और इसको ऐसे थोड़ा सा डाउन करते हुए ऊपर की तरफ सीधी लकीर खींच लेंगे। अब आ जाते हैं हम लोग कटोरी का सेंटर पॉइंट। हमारा कटोरी है साढ़े पाँच इंच, तो इसका सेंटर पॉइंट आएगा पौने तीन इंच और ऊपर की तरफ एक इंच हम लोग यहाँ पर ले लेंगे और इसको सीधी करके ऐसे कर लेंगे। यहाँ पर स्टार बना देते हैं। यह हमारा कटोरी का सेंटर पॉइंट है। यहाँ पर हम लोग पौन इंच ऊपर की तरफ डाउन करते हैं और इस पॉइंट से इस पॉइंट को सीधी लकीर करके मिला लेंगे। कटोरी को राउंड करते हुए यहाँ से यहाँ तक मिलाएंगे। यहाँ पर आर्म होल की तरफ एक इंच ऐसे इसको ऐसे राउंड करते हुए कर लेंगे। अब हम इसको कट करते हैं। हम लोग यहाँ से पहले कट करेंगे, उसके बाद शोल्डर को कट करेंगे हम लोग जहाँ से डाउन किए हैं। अब हम लोग आर्म होल को कट कर लेते हैं। अब यहाँ से गले को कट कर लेते हैं। यहाँ से हम लोग बेल्ट को निकाल लेंगे। इसके बाद कटोरी को भी निकाल लेंगे। अब इस कटोरी को हम एक्स्ट्रा मार्जिन लेके और बढ़ाएंगे। ये आ जाते हैं पीछे पल्ले में। बारह इंच हमारा लंबाई है तो पौने इंच ऐड करेंगे तो पौने तेरह हो जाएगा। यहाँ पर निशान लगा लेंगे और दोनों निशान को मिला लेंगे।
हम लोग शोल्डर लिए थे, हमारा शोल्डर था नौ, साढ़े नौ इंच, तो साढ़े नौ का होता है हाफ, पौने पाँच। गले को लिए थे हम लोग दो इंच और यहाँ पर आर्म होल को लिए थे साढ़े चार इंच। तो इसको आगे बढ़ा लेते हैं। यहाँ पर भी हम लोग पौने पाँच ले लेंगे और दोनों निशान को मिला लेंगे। हम लोग सीना को लिए थे साढ़े सात इंच और सवा इंच एक्स्ट्रा लिए थे। यहाँ पर भी साढ़े सात इंच और सवा इंच एक्स्ट्रा। हमारा जो कमर जब ज्वाइन करेंगे, फिट करेंगे, तो इसमें जो एक्स्ट्रा होगा उसको कट कर देंगे। यहाँ पर दोनों निशान को मिला लेंगे। अब हम आ जाते हैं पीछे गला की तरफ। मैंने पहले वीडियो में बताया था कि पीछे गला मैं कैसे मापता हूँ। तो पीछे गला है हमारा तीन इंच, तो तीन में आधा इंच इसमें ऐड कर देंगे और साढ़े तीन इंच पे यहाँ पर निशान लगाएंगे। यहाँ पर हम इस निशान को आगे बढ़ा लेंगे। हम यहाँ पर गले में लिए हैं दो इंच, तो आप इसको डीप गला है तो तीन इंच ले सकते हो और दोनों निशान को मिला लेंगे। यहाँ पर राउंड शेप देते हुए ऐसे कर लेंगे। आप चाहो तो इसको डिज़ाइन भी बना सकते हो। ऐसा जो भी कस्टमर यदि चाहता है, यदि पीछे गला डिज़ाइन बनाए, कोई भी गला बनाना, बनाने को बोलता है, तो आप लोग उस हिसाब से इसको कट करेंगे। मैं यहाँ पर गोल गला बना रहा हूँ, इसलिए इसको राउंड कट कर रहा हूँ। अब यहाँ पर हम लोग निशान लगाने के लिए क्या करेंगे, सामने पल्ला को यहाँ पर ऐसे रखेंगे और यहाँ पर हम लोग एक इंच एक्स्ट्रा लिए थे यहाँ पर ऊपर की तरफ। अब हम लोग इसको डेढ़ इंच करेंगे, मतलब आधा इंच इसको बढ़ा देंगे इतना, और यहाँ पर उसके बाद राउंड कर देंगे ऐसे। ये हो गया हमारा पीछे पल्ला कंप्लीट। अब इसको कट कर देंगे। सॉरी, मैंने ये नहीं बताया था कि हम लोग सामने पल्ले को गले की तरफ पाव इंच डाउन किए थे, तो हम लोग पीछे पल्ले को भी गले की तरफ पाव इंच डाउन करेंगे। इसको इसलिए डाउन करते हैं क्योंकि हमारा जो शोल्डर, जैसे कई लोग बोलते हैं कि शोल्डर गिर रहा है, तो वो यहाँ पर समस्या कुछ हद तक कम हो जाती है शोल्डर गिरने का, इसलिए हम लोग पाव इंच यहाँ पर डाउन करते हैं। तो चलिए इसको शोल्डर को भी कट कर लेते हैं, आर्म होल को भी कट कर लेते हैं, अभी गले को भी कट कर लेंगे।
ये हो गया हमारा पीछे पल्ला भी कंप्लीट। अब हम ये कटोरी को एक्स्ट्रा मार्जिन लेकर के बढ़ाना है। तो सबसे पहले पेपर शीट ले लेंगे और उसको यहाँ पर जैसा है वैसा उतार लेंगे। ये हमारा बीच का सेंटर था। अब इसको हम एक्स्ट्रा मार्जिन लेके बढ़ाएंगे। यहाँ पर हम एक इंच एक्स्ट्रा लिए थे ऊपर की तरफ डॉट के लिए, कटोरी का डॉट के लिए। यहाँ पर डेढ़ इंच नीचे की तरफ रखेंगे और इसको सीधा करके मिला लेंगे। यहाँ पर हम इस तरफ सवा इंच एक्स्ट्रा लेंगे। यहाँ पर भी सीधी लकीर करके सवा इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे। यहाँ पर हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे, यहाँ पर भी हाफ इंच एक्स्ट्रा। इसको राउंड करते हुए, राउंड शेप देते हुए जहाँ पर हम सवा इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लिए हैं वहाँ पर जाके इसको मिला लेंगे और इसको सीधी करके मिला लेंगे दोनों Point को। इसको यहाँ से ऐसे मिला लेंगे, इसको भी यहाँ से ऐसे मिला लेंगे। अब हम उसको कटोरी ज्वाइंट के लिए जो ज्वाइंट करते हैं, डाट लगाते हैं, उसके लिए हम लोग, हमारा कटोरी है यहाँ पर साढ़े पाँच इंच, तो हम लोग साढ़े पाँच इंच में तीन सूत एक्स्ट्रा रखेंगे। तो यहाँ पर साढ़े पाँच का हाफ होता है पौने तीन, पौने तीन इंच में तीन सूत एक्स्ट्रा लेंगे तो तीन इंच एक सूत। यहाँ पर भी तीन इंच एक सूत, यहाँ पर थोड़ा दूर में लगाएंगे। अब हम लोग को क्या करना है, यहाँ पर ऐसे इंची टेप को रखना है और यहाँ पर हमारा कितना आ रहा है इसकी लंबाई कटोरी का वो देखना है। तो हमारा यहाँ पर आ रहा है आठ इंच, तो टेप को यहाँ से ऐसे पकड़ना है और ऐसे करके घुमाते हुए जहाँ पर आठ इंच आएगा वहाँ पर ऐसे निशान लगा लेना है। यहाँ पर जो हम यहाँ से यहाँ इस Point में निशान लगाए थे वहाँ पर, और इस निशान को अब इस निशान को इस निशान से मिला लेंगे। ये हो गया, और इसको राउंड शेप देते हुए मिला लेंगे। अब यह हो गया हमारा कटोरी एक्स्ट्रा मार्जिन कंप्लीट। अब इसको कट कर लेते हैं।
यहाँ पर डाट लगाए थे, यहाँ पर हम लोग कट कर लेते हैं। अब इसको बीच से फोल्ड करते हैं। फोल्ड कैसे करते हैं, इस पॉइंट को इस पॉइंट से ऐसे मिलाते हुए ऐसे करेंगे और इसको हम लोग यहाँ पर जो सेंटर लिए हैं कटोरी का डाट लगाने के लिए, यहाँ पर ऐसे इसको मोड़ देंगे। ये हमारा कटोरी हो गया एक्स्ट्रा मार्जिन के साथ तैयार। ये हमारा कटोरी और ये हमारा है सामने पल्ला और ये हो गया हमारा बेल्ट। बेल्ट को हमको एक्स्ट्रा मार्जिन लेकर के और नहीं बढ़ाना है, क्योंकि हम पहले से ही लंबाई में डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेकर के इसको काटे हैं, इसलिए हमको बेल्ट में और एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं लेना है। जैसा है वैसा ही कपड़े में रख करके इसको कट करना है। तो ये हो गया कंप्लीट और ये हो गया हमारा पीछे पल्ला।